प्रियंका गांधी ने कहा, किसानों को प्रताड़ित करने में कोई कसर नहीं छोड़ रही भाजपा सरकार। अमित शाह का तीन दिन का कश्मीर दौरा आज से, कपिल सिब्बल ने उठाए सवाल। CM योगी आदित्यनाथ का सुल्तानपुर, अंबेडकरनगर, वाराणसी दौरा, कई परियोजनाओं का करेंगे लोकार्पण शिलान्यास। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव का जन्मदिन आज, सपा दफ्तर के बाहर लगाई गई होर्डिंग्स, आ रहा हूं मैं इस स्लोगन के साथ लगाई गई होर्डिंग। अलीगढ़ में पुलिस ने थाने में लगाई पाठशाला, आम जनता को पढ़ाया जाएगा शालीनता का पाठ, जनता के दुख दर्द में शामिल रखेंगी खाकी। नमस्कार, Prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश बुलेटिन की। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज सुल्तानपुर, अंबेडकरनगर और वाराणसी का दौरा करेंगे। अपने इस दौरे पर सीएम योगी सुल्तानपुर के इसौली और अंबेडकरनगर की अकबरपुर विधानसभा क्षेत्र में जनसभा को संबोधित करेंगे। बीजेपी आज तक इन दोनों सीटों पर जीत दर्ज कर पाई नहीं है। ऐसे में सीएम योगी का ये दौरा और यहां होने वाली जनसभा महत्वपूर्ण मानी जा रही है। अपने दौरे के दौरान सीएम जनता को कई सौगात भी देंगे। सीएम आज सुल्तानपुर में राजकीय मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास करेंगे। इसके अलावा दोनों जिलों में साथ-साथ कई योजनाओं को उद्घाटन और शिलान्यास भी करेंगे। वहीं वाराणसी में सीएम योगी पीएम मोदी के दौरे से पहले दौरे की तैयारियों का जायजा लेंगे और अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी करेंगे। और इस खबर पर मैं सबसे ज्यादा बातचीत के लिए हमारे संवाददाता गौरव जुड़ चुके हैं हमारे साथ। गौरव, सीएम योगी के क्या कुछ कार्यक्रम है आज?
देखिए, जैसे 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 विधानसभा चुनाव पास आ रहे हैं, वैसे वैसे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार अपने दौरों में तेजी ला रहे हैं। वो लगातार दौरे कर रहे हैं और आम जनता से संवाद भी स्थापित कर रहे हैं। इसी कड़ी ये माना जा सकता है कि आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सुल्तानपुर, अंबेडकरनगर और बनारसी के दौरे पर रहेंगे। अगर दौरे की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि सुल्तानपुर है, सुल्तानपुर की सॉरी विधानसभा सीट है, ये विधानसभा सीट है जो आज तक बीजेपी जीत नहीं पाई है। भाई अगर अंबेडकरनगर की बात करें तो अंबेडकरनगर में अकबरपुर ऐसी विधानसभा सीट है जो अब तक बीजेपी के खाते में नहीं आई है। तो मैं आपको बता दूं कि इस दौरे में दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सुल्तानपुर में कई योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण भी करेंगे, राजकीय मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास भी करें वहाँ पर करेंगे। इसके अलावा इसौली में एक जनसभा को संबोधित भी करेंगे, जिससे अब तक जो वहाँ पर नहीं हो पाया है, बीजेपी के खाते में अब तक सीट नहीं आ पाई है, वहाँ की जनता को संवाद के द्वारा अपना साझा करेंगे और अपने पाले में करने का प्रयास भी उनके द्वारा किया जाएगा।
जी
इसके अलावा फिर मुख्यमंत्री अंबेडकर नगर भी जाएंगे, वहाँ पर भी कई योजनाओं के शिलान्यास लोकार्पण के बाद वहाँ पर भी अकबरपुर जो विधानसभा सीट है जो अब तक बीजेपी नहीं जीत पाई है, उस सीट पर भी वहाँ पर जाके वहाँ पर एक जनसभा को संबोधित करेंगे और वहाँ की जनता से संवाद स्थापित कर ये कोशिश करेंगे कि अब तक यहाँ की जनता ने बीजेपी को अपना समर्थन क्यों नहीं दिया है, वो जानने का प्रयास भी किया जाएगा। उसके बाद मुख्यमंत्री बनारस जाएंगे, वहाँ पर कई अधिकारियों से समीक्षा बैठक भी करेंगे। कि आपको बता दूं, आगामी 25 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वहां पर कार्यक्रम है, जिसको देखते लगातार तैयारियां की जा रही हैं। तो वहां से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जाएंगे और वहां पर स्थल का निरीक्षण भी करेंगे, साथ में अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ करते नजर आएंगे।
गौरव, जिस तरह से कुछ सीटों पर बीजेपी अभी तक जीत हासिल नहीं कर पाई और पीएम मोदी के दौरे भी हैं, तो क्या पीएम मोदी को उन सीटों पर इसीलिए उतारा जाएगा ताकि वहां की जनता बीजेपी के कामों को पीएम मोदी के द्वारा समझ सके? क्योंकि जब पीएम आएंगे तो अपने कामों को भी बताएंगे और साथ ही कई योजनाओं का लाभों का वादा भी करते हुए नजर आएंगे। तो क्या यही वजह है जो पीएम मोदी को उन क्षेत्रों पर बुलाया जा रहा है?
देखिए, मैं आपको बता दूं, जिस तरह से चुनाव पास आ रहे हैं वैसे वैसे उत्तर प्रदेश की सरकार लगातार दौरे भी कर रही है और इन दौरों में अब वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल हो रहे हैं। आपको बता दूं, लगातार वो जा रहे हैं और पूर्वांचल का जो वोट बिरादरी है, जो वोट है, उसको साधने का प्रयास किया जा रहा है।
जी।
उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जा रहे हैं, अभी कुशीनगर भी गए थे और बनारस भी जाएंगे क्योंकि उनका संसदीय क्षेत्र भी है और वहाँ पर भी कई योजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे और जनता से मंच साझा कर उनको बताएंगे कि उनकी सरकार ने क्या किया है, वो अब तक उत्तर प्रदेश सरकार के साढ़े चार साल के कार्यकाल है, उसमें क्या क्या गतिविधियां रही हैं, क्या उपलब्धियां रही हैं, इसको भी प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बताएंगे और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार दौरे के माध्यम से यही चीज साझा कर रहे हैं, जनता से संवाद कर रहे हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़े थे, जिन्होंने हमें बताया कि आने वाले चुनावी माहौल को देखते हुए ही लगातार सीएम योगी आदित्यनाथ के दौरे चल रहे हैं और इसी के मद्देनजर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उत्तर प्रदेश के कई जिलों का दौरा करेंगे। तो सीएम योगी आदित्यनाथ के आज कई कार्यक्रम हैं जिसमें वो भाग लेंगे। और अब रुख करते अगली खबर की तरफ। आगरा कंसोर्टियम हेल्थ मामले में चंद्रशेखर रावण मृतक अरुण के घर पहुंचे, जहां योगी सरकार से लेकर आगरा पुलिस पर जुबानी हमला बोला। उन्होंने कहा कि पुलिस नहीं गुंडे हैं ये। पुलिस के रूप में भक्षक मुआवजे पर भी योगी सरकार ने दोहरा पक्षपात किया है। विवेक तिवारी और मनीष मामले में 40 लाख और ओएसडी की नौकरी, जबकि दलित की हत्या मामले में मुआवजा महज 10 लाख, सरकारी नौकरी कहां और कब कोई अता पता नहीं है। जिस सरकार का मंत्री किसानों पर चढ़ावा देता हो, गाड़ी उस सरकार के लिए दलित की हत्या कौन सा बड़ा काम है? हमारे लोगों की हत्या करने वाले किस अधिकारी से कुर्सी पर बैठे हैं? तो कई सवाल पूछे कि किस अधिकार से कुर्सी पर बैठे हैं और कई आरोप भी लगाए हैं। मृतक अरुण के परिवार से मुलाकात करने पहुंचे और साथ ही बीजेपी पर जमकर निशाना साधते हुए भी नजर आए चंद्रशेखर रावण।
यही तो है ना, ये फर्क है। मुझे कहना पड़ेगा मीडिया के साथियों से कि जब तिवारी जी की हत्या हुई तो 40 लाख रुपए सरकारी नौकरी ओएसडी की क्लास वन की दे दी गई। जब मनीष गुप्ता जी की हत्या हुई, दुखद है वो भी नहीं होना चाहिए था, उनके परिवार से कोई व्यक्ति गया, उनको 40 लाख रुपए और ओएसडी की नौकरी मिल गई। मुझे उनके लिए भी दुख है कि ये रक्षक जो है भक्षक हो गए हैं, पुलिस नहीं गुंडे हैं। लेकिन मेरे व्यक्ति की हत्या की जाती है तो 10 लाख रुपए और एहसान कर रहे हैं, नौकरी कब मिलेगी कहाँ मिलेगी पता नहीं, अज्ञात में मुकदमा।
पेट्रोल डीजल की कीमतों को लेकर दिए गए अपने बेतुके बयान से फजीहत करा चुके यूपी सरकार के मंत्री उपेंद्र तिवारी ने धमकी भरे अंदाज में सफाई दी है। बलिया में उन्होंने कहा कि सुनने वाले समझ नहीं पाए, लिखने वाले नशे में रहते हैं। मैंने पेट्रोल से चलने वाली चार व्हीकल की बात कही थी। मंत्री यही नहीं रुके, उन्होंने खुद को बेबाक बताते हुए दूसरों के दायरे में रहने की नसीहत भी दे डाली। दरअसल विपक्षी पार्टियों के निशाने पर आने और सोशल मीडिया पर ट्रोल होने के बाद उपेंद्र तिवारी की ये प्रतिक्रिया सामने आई है। तो सीधे तौर पर उन्होंने बताया है कि लिखने वाले नशे में रहते हैं और सुनने वाले भी समझ नहीं पाए और खुद को बेबाक बताया है। पेट्रोल डीजल की कीमतों पर उनका विवादित बयान सामने आया था, जिसके बाद एक बार फिर वो नसीहत देते हुए नजर आए हैं।
हमने नहीं, वो समझ नहीं पाए।
शायद तो वो समझ नहीं पाए उस चीज को समझ नहीं पाए।
हमने कहा, हमने कहा कि पेट्रोल से चलने वाली चार पहिया वाहन, फोर व्हीलर गाड़ी का जिक्र हमने कहा।
तो
इस बलिया जनपद का उदाहरण ले लीजिए तो पेट्रोल से चलने वाली इसी जनपद में गाड़ियां दर्जन की भी संख्या में नहीं आएंगी, सैकड़ा तो दूर है।
तो
लोग डीजल की गाड़ियों पर चढ़ते हैं और मैंने पेट्रोल की बात की है। आप हमारे पूरे वर्जन को सुनिए और इसलिए जो भी इस तरीके के पत्रकार महोदय हों, और हमने देखा कि बहुत से लोगों ने सुर्खियों में लिखा, लिखिए, उस पर कोई दिक्कत नहीं है।
तो अभी आप
हम लोग विभाग बोलते हैं, विभाग समझ भी रखते हैं और कभी नशा में नहीं रखते हैं। नशा में रह करके लिखने वाले लोग भी हैं और हर तबके से जुड़े हुए लोग भी हैं, पत्रकारिता क्षेत्र में भी है, राजनीतिक क्षेत्र में भी है और समाज के हर एक तबके में भी है।
तो अगर पंचानवे प्रतिशत तो अगर पंचानवे तो मंत्री
तो निश्चित रूप से हर एक व्यक्ति को अपने दायरे में रहना चाहिए और कौन क्या बोल रहा है उस वर्जन पे जाना चाहिए।
मंत्री जी सवाल
बिल्कुल मैंने पेट्रोल की बात कही है, फोर व्हीलर गाड़ियों के साथ बात कही है और इसलिए आज पूरे पूरे सुनिए और पूरा ये डीजल पेट्रोल का रेशियो लेंगे और कांग्रेस के हुकूमत के पहले लेंगे तो ये कांग्रेस पार्टी पहले अपने राज्यों में अपने पहले देखे और वहां पे कंट्रोल करे।
तो अगर अखिलेश यादव पंचानवे
सबसे ज्यादा कांग्रेस चला रही और कांग्रेस के जमाने में महंगाई कहाँ गई? मैं जल्दी जल्दी में नहीं बोला। जो नेहरू जी ने नारा दिया रोटी कपड़ा और मकान, उसी नारे को बढ़ाने का काम इंदिरा जी ने किया, उसी नारे को बढ़ाने का काम राजीव गांधी ने किया और आज उसी नारे को बढ़ाने का काम राहुल, प्रियंका और सोनिया करते हैं। न रोटी दी, न कपड़ा दी, न दी मकान, बल्कि हिंदुस्तान के हर एक किसान, गरीब और किसी भी परिवार से पैदा होने वाले बच्चा और बच्ची को कर्ज में डूबा हुआ मजबूर करने के लिए मजबूर किया तो यूपीए, सपा, बसपा, कांग्रेस।
मंत्री जी सवाल ये नहीं है।
विधानसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में सभी राजनीतिक पार्टियां चुनावी बिसात बिछाने की रणनीति में लगी हैं। वहीं बहुजन समाज पार्टी ने अलीगढ़ के छर्रा विधानसभा सीट से प्रत्याशी मैदान में उतार दिया है। छर्रा विधानसभा से बहुजन समाज पार्टी के तिलक राज यादव को विधानसभा चुनाव लड़ने का टिकट मिल गया है। दिवाली से पहले ही प्रत्याशी तय करने में बहुजन समाज पार्टी ने पहल कर दी है। इससे प्रत्याशियों को चुनाव प्रचार के लिए पर्याप्त वक्त मिल जाएगा और सभी चुनाव आचार संहिता भी नहीं लगी है। दरअसल पूरा मामला जिला अलीगढ़ के विधानसभा छर्रा के पहाड़ीपुर गांव का है, जहां बहुजन समाज पार्टी का कार्यकर्ता सम्मेलन आयोजित किया गया था, जिसमें बसपा के राष्ट्रीय महासचिव मुनकाद अली ने कार्यकर्ता को संबोधित किया। इस दौरान मुनकाद अली बीजेपी पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा कि पहले जो काम 100-200 रुपए में चल जाता था, वहीं अब 2000 रुपए में चल रहा है। इसलिए 2000 रुपए का नोट भाजपा सरकार ने बनवाया है।
जनपद अलीगढ़ में विधानसभा छर्रा के कार्यकर्ता सम्मेलन था आज, जिसमें भारी तादाद में बहुजन समाज पार्टी के समर्थक और कार्यकर्ता उपस्थित हुए। आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी ने यहाँ छर्रा विधानसभा से अपना आशीर्वाद देकर भाई तिलक राज यादव जी को बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी।
पुलिस के द्वारा आम जनता से मतभेद दूर करने और आम जनता के बीच एक अच्छा भाव स्थापित करने के लिए तमाम तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। इसी क्रम में जिला अलीगढ़ के थाना टप्पल में पुलिस के द्वारा पुलिस पाठशाला का आयोजन किया गया। पुलिस की पाठशाला में सामाजिक लोग, महिला समूह, किसान नेता सहित संभ्रांत नागरिकों के द्वारा शिकायत की गई। पाठशाला लगाने का मकसद खाकी के साथ आम जनता का मृद व्यवहार स्थापित करना है। साथ ही तमाम तरह की परेशानियों से आम जनता को निजात दिलाने का आश्वासन भी इस पाठशाला में दिया गया।
सर आज जो पाठशाला लगाई गई है सर किस उपलक्ष्य में कैसे किस क्या क्या उद्देश्य से लगाई गई है?
आज एक पुलिस पाठशाला नाम से एक जो आयोजन किया गया है वो युवा स्वच्छ आर्मी के द्वारा आयोजित किया गया है आज।
इसमें पुलिस विभाग के जो भी कर्मचारी उत्कृष्ट कार्य कर रहे हैं समाज की सेवा के लिए और पुलिस विभाग के लिए, उनको सम्मानित करने के लिए और उनका मनोबल बढ़ाने के लिए कार्यक्रम आयोजित किया गया है। साथ ही समाज के जो सम्मानीय सदस्य हैं और जनता है, उसको पुलिस के कार्यों के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए ये कार्यक्रम किया गया है। इस कार्यक्रम से पब्लिक के प्रति पुलिस के, पब्लिक के मन में जो पुलिस का प्रति जो विश्वास है वो और बढ़ेगा। और।
सिद्धार्थनगर के जोगिया ग्राम मझवन उपकेंद्र पर सास बहू बेटा सम्मेलन का कार्यक्रम आयोजित किया गया। परिवार नियोजन और जनसंख्या स्थिरीकरण में पुरुषों और महिलाओं को जानकारी दी गई और इस संदेश को जन जन तक पहुंचाने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई योजना सास बहू बेटा सम्मेलन का कार्यक्रम सफल रहा। प्रत्येक हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर यह कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। उपकेंद्र मझवन में सास बहू का सम्मेलन का कार्यक्रम किया गया, जिसमें स्वास्थ्य संबंधी परिवार नियोजन और जनसंख्या के स्थायीकरण के लिए जानकारी विस्तृत पूर्वक दी गई और लोगों को स्वस्थ और स्वास्थ्य के प्रति जागरूक किया गया। प्रभारी चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मानवेंद्र पाल द्वारा सरकार के द्वारा चल रही स्वास्थ्य संबंधित सभी योजनाओं के बारे में विस्तृत विस्तार पूर्वक बताया गया। साथ ही कोविड 19 वैक्सीनेशन और दस्तक अभियान सभी को जागरूक और सम्मानित भी किया गया। वहीं सीएचओ बलेश कुमार द्वारा मौजूद लोगों को परिवार नियोजन के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई।
मेरा नाम बालेश कुमार है और सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी के पद पर मैं मझबन उपकेंद्र पर हूँ। और ये प्रोग्राम जो है माननीय मुख्यमंत्री की एक योजना है, सास बहू बेटा सम्मेलन। और इस प्रोग्राम का जो माध्यम है वो वही है, खुशहाल परिवार, छोटा परिवार और परिवार को कैसे छोटा बनाया जाए और कैसे उसको खुशहाल किया जाए। तो इसी प्रोग्राम के माध्यम से हम लोगों को हेल्थ वेलनेस और जागरूकता के अभियान इसी के माध्यम से देंगे। आज यहाँ पर जो व्यक्ति हमारे उपस्थित हैं, आशा है, आंगनबाड़ी और हमारे सभी सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी और हमारी सिस्टर और हमारे गेस्ट, सभी को हम इसी उसके लिए जागरूक करेंगे कि सभी लोग छोटा परिवार और खुशहाल परिवार बनाएं। अभी गाँव की।
अयोध्या जनपद की पुलिस ने डीसीएम ड्राइवर की संदिग्ध परिस्थितियों में हुई मौत मामले में पटाक्षेप कर दिया है। पुलिस ने डीसीएम ड्राइवर के अपहरण हत्या के मामले में दो अभियुक्तों को भी गिरफ्तार किया है, जबकि एक अभी भी फरार है। मामले का खुलासा करते हुए एसएसपी शैलेश पांडे ने बताया कि कोतवाली नगर क्षेत्र के शहादत अली छावनी के रहने वाले डीसीएम ड्राइवर राजकुमार के साथियों ने ही पेंट हड़पने की नीयत से उसकी हत्या कर दी थी और उसे किनारे फेंक दिया था। और उन्होंने बताया कि पुलिस ने डीसीएम पेंट 9500 की बरामद की है। एसएसपी ने बताया कि मृतक रामकुमार डीसीएम पर पेंट लादकर बहराइच के लिए रवाना हुआ था। इसी बीच उसके साथियों ने पेंट हड़पने की नीयत से रामकुमार की सीतापुर में हत्या कर शव को कंबल में लपेटकर सड़क किनारे फेंक दिया और डीसीएम लदे पेंट को बाराबंकी में एक व्यक्ति को बेच दिया। उन्होंने बताया कि उक्त अपहरण और हत्या के मामले में पुलिस दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर चुकी है, जबकि फरार अभियुक्त की तलाश की जा रही है। जल्द ही फरार अभियुक्त भी गिरफ्त में होगा। और साथ ही डीसीएम ड्राइवर की हत्या के मामले में एसएसपी शैलेश पांडे ने गिरफ्तार करने वाले पुलिस टीम को बीस हजार रुपए नगद पुरस्कार की घोषणा की है।
घटना की पृष्ठभूमि ये रही कि सतीश और रमेश ने ये प्लान किया कि अगर जो कंपनी का माल जा रहा है, इसको अगर हम गबन कर लें तो इसमें काफ़ी मुनाफा हो जाएगा। इस उद्देश्य से चूँकि इसमें सतीश और रमेश दोनों मृतक के परिचित थे, इसके साथ वाहन पे हो गए और जब बहराइच की तरफ ये जा रहे थे तो इसी बीच रास्ते में सीतापुर में मृतक की हत्या कर दी गई गला घोंट के, और उसके बाद उसके शव को सड़क के किनारे कंबल में लपेट के डाल दिया गया था। और जो माल था उसको सुरेंद्र सिंह नाम के व्यक्ति जो बाराबंकी के रहने वाला है उसके यहाँ दे दिया गया था और उसके एवज में जो रमेश के पास साढ़े नौ हज़ार रुपये थे वो बरामद किए गए हैं। इसमें पूरा माल जो ट्रक में था वो बरामद किया गया है, वो डीसीएम ट्रक बरामद किया गया है। दो अभियुक्त सुरेंद्र और रमेश ये गिरफ्तार किए गए हैं।
फतेहपुर जिले में तेज रफ्तार वाहनों का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन तेज रफ्तार में गाड़ी चलाने से कई लोगों की मौत हो जाती है, तो वहीं कई लोग इसकी चपेट में आने से घायल हो जाते हैं। वहीं फिर से एक बार फिर जनपद में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। तेज रफ्तार अनियंत्रित डंपर ने बाइक सवार को जोरदार टक्कर मार दी है, जिससे बाइक सवार महिला की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। वहीं हादसे के बाद परिजनों को जब इस बात की सूचना मिली तो परिजनों में कोहराम मच गया। ग्रामीणों ने टक्कर मारकर भाग रहे डंपर चालक को डंपर सहित पकड़ लिया और इस हादसे की सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद मौके पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तो फतेहपुर से ये खबर सामने आई है, जहाँ तेज रफ्तार का कहर आए दिन देखने को मिलता है। वहीं डंपर ने जब बाइक सवार को टक्कर मारी तो मौके पर ही महिला की मौत हो गई और गुस्साए ग्रामीणों ने डंपर सहित ड्राइवर को पकड़ लिया और पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं डंपर के ड्राइवर को भी हिरासत में लेकर आगे की जांच में जुट गई है।
उन्नाव में जिलाधिकारी रविंद्र कुमार के निर्देश पर आबकारी विभाग की बड़ी कार्यवाही की गई है। बड़ी कार्यवाही करते हुए आबकारी विभाग और पुलिस टीम ने छापेमारी की घटना को अंजाम दिया है। बड़ी छापेमारी में 90 लीटर अवैध कच्ची शराब बरामद की गई है। वहीं कच्ची शराब बनाने वाला उपकरण और 450 किलो लहन और तीन भट्टियाँ नष्ट की गई हैं। शराब बनाते दो लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। तस्वीरों में देख सकते हैं आप किस तरह से छापेमारी की घटना को अंजाम दिया गया है और साथ में बड़ी संख्या में शराब बनाने का सामान भी मौजूद पाया गया है। उन्नाव से ये बड़ी खबर सामने आई है जहाँ नब्बे लीटर अवैध कच्ची शराब बरामद की गई है और साथ ही दो लोग जो मौके पर मौजूद थे और शराब बनाने का काम कर रहे थे उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं अब अगली खबर भी उन्नाव से है, जहाँ पर शौच के लिए गए युवक की सांप के काटने से मौत हो गई। गमजदा परिवार पूरी तरह से टूट चुका है। बता दें कि पूरा मामला उन्नाव के सफीपुर कोतवाली क्षेत्र में पड़ने वाले मझीगवा गांव का है, जहां के रहने वाले सुरेश अपने बहन के घर गया था, जहां पर शौच के लिए जाते समय रास्ते में सांप ने काट लिया, लिहाजा उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। रिश्तेदार आनन फानन में इलाज के लिए उसे ले जा रहे थे, जहां रास्ते में उसकी मौत हो गई और दूसरी तरफ सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तो सांप के काटने से ये मौत का मामला सामने आया है उन्नाव से, जहां पे आनन फानन में जब अस्पताल ले जा रहे थे परिजन, तभी मौत हो गई और उसके बाद पुलिस ने सूचना पे पहुंचकर पोस्टमार्टम के लिए शव को भेज दिया है। उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए Prime tv के साथ।